नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अवनीश और आप देख रहे हो SSA stock market. बात करेंगे JP associate लिमिटेड के बारे में। jp associates लिमिटेड में आज फिर से ट्रेडिंग बंद हो चुकी है। यहाँ पे आईबीसी के जो है कह लें सर्विलांस पे ये है और यहाँ पे देखेंगे आईआरपी स्टेज वन में भी है, तो इस वजह से इसकी ट्रेडिंग जो है आज फिर से बंद की गई है। मैं आप लोगों को पूरी तरह से समझाया था, वहाँ पे कल जो है इसकी ट्रेडिंग शुरू हुई थी। आ, बेचने से पहले एक बार देख लो, इस तरह से मैं यहाँ पे बताया था और यहाँ पे भी मैं आप लोगों को बताया था पहले कि एक बार की सोमवार से ट्रेडिंग चालू हो जाएगी, सोमवार को ट्रेडिंग चालू हो जाएगी, इस तरह से मैं बताया था। मैं आप लोगों से आग्रह करूंगा कि अगर आप लोग ये वीडियो नहीं देखे हो तो एक बार इस वीडियो को जरूर देखिएगा। इस वीडियो का लिंक जहाँ पे ये मैं वीडियो बता रहा हूँ यहीं पे शो करा, इस वीडियो को यहीं पे छोड़िए, लेकिन ये वाली वीडियो आप लोग जाके पूरी तरह से देखिए और फिर आप जो है थोड़े से समझ जाओगे कि इसमें एक्चुअल में हुआ क्या है, क्या होने वाला है, कैसे इसमें ट्रेडिंग का जो है साइकिल चलने वाला है। हालांकि फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ इस वीडियो में भी कि क्या होगा। देखिए इसमें जो मैं ये वाली वीडियो बनाया हूँ ना, ये वाली वीडियो में आप लोग देखिएगा, मैं इसमें सेबी का कुछ रूल जो है आपको दिखाया हूँ, पढ़ाया हूँ या फिर कह लें कि समझाया हूँ, ठीक है ना। तो उस रूल में क्या किया गया है ना कि रूल में एक चीज़ इसमें बताया गया है कि जो ये सर्विलांस पे, जिस सर्विलांस पे है ना, उसमें जो एक्शन लिया जाता है, जो भी शेयर इस आईआरपी स्टेज वन में जाता है, उसमें यही एक्शन लिया जाता है कि उस शेयर को केवल हफ्ते में एक ट्रेडिंग सेशन ही उसको ट्रेड किया जा सकता है। मतलब उसकी हफ्ते में पाँच दिन केवल एक दिन ट्रेड होगी, पाँच दिन में मतलब एक दिन ट्रेड होगी उसकी। और वो एक दिन कौन सा दिन रहेगा, संडे के बाद वाला ट्रेडिंग सेशन। अब संडे के बाद वाला ट्रेडिंग सेशन को कैसे क्यों बोल रहा हूँ, सीधा मंडे को नहीं बोल रहा हूँ, मंडे बोलना गलत हो जाएगा क्योंकि मंडे को ही ट्रेडिंग इसमें होगी। एक कोई अगर मंडे को छुट्टी होता है तो फिर जो है ट्यूसडे को भी हो जाएगा। तो संडे के बाद नो जो नेक्स्ट अगला ट्रेडिंग सेशन रहेगा उस दिन केवल इसकी ट्रेडिंग होगी, ठीक है ना। समझिएगा कि संडे के बाद जो अगला ट्रेडिंग सेशन आएगा, जैसे कि मंडे को नॉर्मल आएगा और मंडे को छुट्टी रहेगा, ट्यूसडे को ट्यूसडे को रहता वेडनेसडे, तो मतलब जो भी अगला ट्रेडिंग सेशन रहेगा उसी दिन केवल एक दिन ट्रेड होगा। उसके बाद फिर से जो है शुक्रवार तक उसमें ट्रेडिंग होगी ही नहीं, बंद। फिर अगला जब ट्रेडिंग आएगा, अगला हफ्ता जब आएगा, तो फिर अगले हफ्ते के अगले ट्रेडिंग सेशन में, पहले ट्रेडिंग सेशन में इसका फिर से जो है खरीदारी बिकवाली होगा और इसका सर्किट लिमिट भी पाँच परसेंट वहीं रहेगा। तो एक दिन में जितने शेयर बिकने हैं हफ्ते भर में, मतलब वहीं एक दिन में बिकेंगे बिकेंगे, नहीं तो फिर एक हफ्ता इंतजार करना पड़ेगा हम लोगों को। लेकिन इसमें भी चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ शेयरों का तो मैं ऐसा ऐसा भी देखा, और सेम इसी तरह का कंडीशन एक और शेयर है जैसे bright com group limited BCG, आप लोगों ने खरीदा होगा कभी ना कभी, उसमें भी वो भी सेम यही जो है दिक्कत से गुजर रहा है और उसमें भी सेम यही चीज़ है कि हफ्ते में एक दिन ट्रेडिंग होती है, सर की लिमिट पाँच परसेंट। तो वो और ये समझ लीजिए एकदम सेम। और ऐसा नहीं कि ये दो ही शेयर हैं, आपको मैं पचास सौ शेयर दिखा दूंगा जो इस वाले सिचुएशन को फेस कर रहे हैं, मतलब उनकी ट्रेडिंग हफ्ते में एक ही दिन होती है और कुछ का तो सर्किल लिमिट भी दो ही परसेंट होता है, मतलब हफ्ते में एक दिन ट्रेडिंग होगी और सर्किल लिमिट भी केवल दो परसेंट, तो इस तरह से होता है, ठीक है ना। तो इसको देख लीजिएगा आप लोग, डरने वाली कोई बात नहीं है, पैसा डूबने वाला नहीं है कि पैसा जीरो हो जाएगा। अभी भाई गिरा था ना ये, देखिए अभी कहाँ तक, अब तो चार्ट भी नहीं दिखता है ना इसका, यही तो बात है। आ, हाँ चार्ट चलिए यहाँ पे दिखता है। जब ये नीचे के साइड में कहाँ तक गया था, सात रुपये तक गया था, अभी नौ रुपये पे है। सात रुपये में इसके आने में पता है कितना दिन लग जाए, <laughs> दो तीन महीना लग जाएगा, दो महीना। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, जो बंदा सात रुपये तक इसको झेल चुका है तो फिर नौ रुपये से क्यों डर रहे हो। वही चीज़ मैं आप लोगों को आठ रुपये पे भी बोल रहा था जब रेड कैंडल ये वाली बनी थी कि भाई जब आप सात रुपया झेल चुके हो तो आठ रुपये से क्यों डर रहे हो, आप होल्ड करिए, अभी और मोमेंटम आएगा। देखिए मोमेंटम आया नौ रुपये पे, जब भाई ये सात रुपये भी झेल चुके हैं, आठ रुपये झेल चुके हैं, तो फिर नौ रुपये पे क्यों डर रहे हो, आप इसको होल्ड करिए, बारह रुपये तक भी जा सकता है। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि उस पर पीछे भी मेरा एक जो है लॉजिक है। लॉजिक क्या है, चौदह तारीख, चौदह कल आ जाएगा इसका रिजल्ट, और मानिए कि अगर रिजल्ट इसका शानदार आ गया तो बढ़िया सा आ गया रिजल्ट तो, और कुछ इसका जो डेट वाला मैटर फंसा है एनसीएलटी में, उसके ऊपर भी कोई उस रिजल्ट में या फिर अनाउंसमेंट हो गया तो मतलब संभावना तो है ना भाई, इतना बड़ा इवेंट इसका जो है रिजल्ट, क्या रिजल्ट मतलब तीन महीने का जो भी है कारोबार, उसका एक डिसीजन वाला दिन होता है ना कि हुआ क्या है तीन महीने में, वही ना, तो तीन महीने का एक इम्पोर्टेंट दिन होता है रिजल्ट, और वो दिन इसका कल है, तो थोड़ा सा वेट करना, और उस दिन ट्रेडिंग भी नहीं होगी मेरे हिसाब से उस दिन भी। तो अब अगला ट्रेडिंग इसका कब होगा उसको आप समझिए कि उन्नीस तारीख को होगा, उन्नीस अगस्त 2024 को इसका अगला ट्रेडिंग आएगा और फिर उस दिन इसकी जो है ट्रेडिंग होगी, ठीक है ना। तो देख लीजिएगा आप लोग और निश्चिंत रहिए, कोई दिक्कत नहीं है मेरे हिसाब से भाई, होल्ड कर सकते हो। टेक्निकली तो अभी कोई दिक्कत नहीं है, जो मैं अपने चार्ट पे दिखा रहा था पेटीएम मनी के, तो वहाँ पे तो चार्ट ही नहीं मिल रहा है, गायब हो जाता है ना एकदम सीधा। तो देख लीजिएगा, ठीक है। ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज जो आठ रुपये पे है, तो आठ रुपये के जब तक ये ऊपर ऊपर है तब तक कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और हर इसको जो है पाँच परसेंट गिरने में एक हफ्ता लगेगा, तो पंद्रह परसेंट पे लगभग आ रहा है हम लोगों का, चलिए दस परसेंट ही मान लेते हैं, दस परसेंट मानेंगे तो भी इसको जो है पंद्रह दिन लगेगा, दो हफ्ता लगेगा, तब तक तो ये महीना ही ख़त्म हो जाएगा लगभग लगभग। तो ठीक है, कम मोमेंटम करेगा तो और अच्छा रहेगा। देखते हैं तब तक N C L T N C L T का कुछ फैसला वैसला आ जाएगा, आ, कुछ आगे बढ़ेगा ही बात तो फिर देखेंगे, ठीक है ना।
कोई टेंशन नहीं लेना है, कर लीजिएगा। डिटेल में आपको जानकारी चाहिए तो ये वाली वीडियो आप लोग जरूर देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा आप लोगों को। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और पिछले ट्रेडिंग सेशन में इसमें वहीं बहुत ज़्यादा इक्विटी शेयर ट्रेड नहीं हुए थे, एक लाख के आसपास नहीं, वहीं अड़सठ हज़ार के आसपास इक्विटी शेयर पिछले ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड हुए थे। तो देख लीजिएगा, सबसे पहला वाला अगर ऑर्डर आपका रहेगा एक लाख के अंदर अंदर वाला तो, तो आपके शेयर बेचेंगे बिकेंगे, नहीं तो चार करोड़ पाँच करोड़ शेयर के पीछे आपके शेयर रहेंगे, तो फिर आपको मतलब लगाने का भी कोई मतलब नहीं निकलेगा अपना जो है क्वांटिटी। तो देख लीजिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, लाइक करिएगा।